हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं sarabjit आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आंवला की candy. आंवला की जो candy होती है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, हेल्दी होती है और आंवला के जो गुण होते हैं वो आपको पता ही है। आंवला आंखों की रोशनी के लिए, बालों के लिए बहुत अच्छा होता है और ये digestion में बहुत हेल्प करता है। हमने एक किलो आंवला लिया है, इसे हम बॉयल नहीं करेंगे, हम इसे स्टीम करेंगे। बॉयल करने से आंवला की जो न्यूट्रिशन वैल्यू होती है वो कभी ख़त्म नहीं होती है। आंवला एक ऐसा फ्रूट है, लेकिन आज हम इसे स्टीम करके बनाएंगे, बॉयल बिल्कुल नहीं करेंगे। यहाँ पे मैंने स्टीमर ले लिया है, आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप कढ़ाई में या पतीले में पानी डालिए और उसके ऊपर कोई जाली रखकर आप आंवले को स्टीम कर सकते हैं। यहाँ पे स्टीमर के अंदर हम थोड़ा पानी डाल लेंगे, आधा लीटर के करीब आप पानी डाल लीजिए और इसे अच्छी तरह गर्म होने दीजिए। यहाँ पे मैंने स्टीमर को ऑन कर दिया है। जब पानी इसमें अच्छा गर्म हो जाएगा तब इसके ऊपर हम स्टीमर का ढक्कन लगा देंगे, जिसके अंदर हम आंवले डाल देंगे और इसे ऊपर से ढक देंगे। ढकने के बाद 20 मिनट तक हम इसे स्टीम होने देंगे। 20 मिनट में तकरीबन ये स्टीम हो जाते हैं। तब यहाँ पे 20 मिनट का मैंने टाइम देखकर लगाया था। तो यहाँ पे आप देखिए आंवले की ये जो पीसीज हैं वो अलग-अलग हो गए हैं, ये जो निकल गए हैं साइडों में से आपको पता चल जाएगा, ये खुल जाता है आंवला। तो ये अच्छी तरह बॉयल हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद हम इसकी इस तरह पीसेस निकाल लेंगे। इसकी एक एक पीस को हमने अलग कर लेना है और अलग करने के बाद ही हम इसे यूज़ करेंगे। यहाँ पे एक बाउल लेते हैं। बाउल के अंदर हमने आंवले की सारे पीसेस डाल लिए हैं और आप देखिए कितना ये परफेक्ट बॉयल होके आया है, ना ही बहुत ज़्यादा मैशी हुआ है। यहाँ पे हमने चीनी डालनी है इसके अंदर। एक किलो आंवला है, यहाँ पे हम 500 ग्राम इसके अंदर चीनी डाल देंगे। चीनी को आपने अच्छी तरह मिक्स कर देना है। यहाँ पे कोई पानी का यूज़ बिल्कुल भी किसी चीज़ का यूज़ नहीं करना है। चीनी आप इसे इस तरह अच्छी तरह मिक्स करके इसे छोड़ देंगे। इसे आप एक से दो दिन के लिए छोड़ सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप दो दिन के लिए छोड़ दीजिए, नहीं तो आप एक दिन रखें। यहाँ पे आधा चम्मच नमक का डाल देते हैं और आप इसके अंदर काली मिर्च भी डाल सकते हैं। आप इसके अंदर चाट मसाला भी डाल सकते हैं थोड़ा सा, और दो दिन के लिए इसे छोड़ देंगे। दो दिन के बाद हम इसे चेक करेंगे फिर। अब देखिए मैंने इसे दो दिन के लिए रख दिया था, बीच-बीच में मैंने इसे चलाया भी है। जैसे एक दिन के बाद, जैसे थोड़े-थोड़े टाइम के बाद मैंने इसे चला दिया था, बीच-बीच में इसको टर्न करती रही हूँ मैं। तो यहाँ पे जो पानी है चीनी ने बिल्कुल छोड़ दिया है और आंवले ने अपना भी जो कड़वाहट थी वो सारी इसकी निकल चुकी है और इसने चीनी को एब्जॉर्ब कर लिया है। यहाँ हम इसे स्टेन कर लेंगे। स्टेन करने के बाद इसे हमने थोड़ा सुखा लेना है। सुखाकर हम इसे यूज़ करेंगे। आप पानी को आपने अच्छी तरह निचोड़ कर हटाना है, पानी इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और ये जो पानी आंवले का निकला है इसे आप शिकंजवी में यूज़ कीजिए या फिर कोई जूस बना रहे हो उसमें डालिए, ये बहुत ही हेल्दी होता है। तो ये अच्छी तरह निचुड़ चुका है। अब इसे एक बाउल में डाल लेते हैं। आंवले के अंदर पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए जब आपने इसे इसके अंदर चीनी डालनी है।
यहाँ पे हम पिसी हुई चीनी डाल देते हैं इसके अंदर तीन से चार चम्मच और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद आपने इसे सुखाना है। एक से दो दिन आप सुखा सकते हैं, पूरा एक दिन भी सुखाएँगे तो चलेगा। आप इसे पंखे के नीचे रख के सुखाइए या नॉर्मल ऐसे रूम में रख दीजिए। आपने इसे धूप में बिल्कुल नहीं रखना है। बिना धूप के हम इसे सुखाएँगे। चीनी इसके ऊपर बिल्कुल कोट हो जानी चाहिए। मैं एक चीज़ का आपको टिप बताती हूँ, अगर इसके अंदर आंवले के अंदर थोड़ा भी पानी रहेगा तो चीनी आपकी मेल्ट हो जाएगी। यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल देते हैं इसके अंदर। नमक डालने से इसमें थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आ जाता है। और यहाँ पे थोड़ी सी मैं काली मिर्च भी डाल रही हूँ। अगर आप थोड़ा ज़्यादा चटपटा पसंद करते हो, थोड़ा तीखा यूज़ करना चाहते हो तो आप यहाँ पे लाल मिर्च का यूज़ भी कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं बना रही हूँ लाल मिर्च के साथ क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। अब देखिए चीनी इसके ऊपर लग चुकी है। अब हम इसे एक, एक प्लेट में डालकर सूखने के लिए रख देंगे। आप इसे फ़ैन के नीचे रख दीजिए और या फिर ऐसे ही रख दीजिए, छोड़ दीजिए एक दिन के लिए, ये सूख कर रेडी हो जाएगी। आपने आंवले को बिल्कुल फैलाकर या आप न्यूज़पेपर के ऊपर भी आप इसे सुखाकर रख सकते हैं। आप इसे छोड़ दीजिए, उसके बाद चेक करेंगे। आप देखिए पूरा एक दिन बीतने के बाद ये जो आंवला Candies हैं हमारी इस तरह की हो चुकी हैं। आप देखिए इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है। जैसी Candies आप मार्केट से लेकर आते हो वैसी Candies ये बनकर रेडी हुई हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई हैं। आप मार्केट से लाते हो तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ती हैं, लेकिन आप घर पे बनाइए। आंवला आजकल बहुत ज़्यादा आ रहा है तो आप लेकर आइए और बनाकर रखिए। आप इसे साल से दो साल तक भी स्टोर करके रख सकते हो, ये कभी ख़राब नहीं होती हैं। जिनकी आँखों की रोशनी कम है वो खाएं, जिनके बालों में प्रॉब्लम है, बाल झड़ते हैं वो खाएं। बच्चों को आप बनाकर दीजिए, ये ब्लड प्यूरिफिकेशन का काम भी करती हैं, हेल्दी होती हैं खाने में। तो आप इसे बनाकर रखिए अपने घर पर। आपको वीडियो कैसी लगी है आप हमें बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।